अगर आपको इस शख्सियत का फ़ोटो देखने के बाद उनका नाम और काम याद नहीं आ रहा है तो आज आप अपने आप से एक सवाल ज़रूर पूछिएगा।
यार Chullu bhar पानी यहां कहां मिलेगा?
क्या सर?
पानी चुल्लू भर।
तीस अक्टूबर उन्नीस सौ नौ के दिन जन्म हुआ था डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा का। He was an Indian nuclear physicist and father of Indian nuclear program. उन्नीस सौ चौवन में भारत सरकार ने उनको पद्म भूषण के अवार्ड से सम्मानित किया था। उन्होंने Tata Institute of Fundamental Research और bhabha atomic research centre की स्थापना भी की थी। हमारे देश के एटॉमिक एनर्जी कमीशन के सबसे पहले चेयरमैन भी डॉक्टर भाभा ही बने थे। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि BARC सिर्फ और सिर्फ न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के ऊपर अपना फोकस करके रिसर्च कर रही है तो आप गलत सोच रहे हैं। उनका रिसर्च सेक्टर आता है nuclear science and technology, health care, water technologies, advanced instrumentation, biosciences and agriculture, chemical sciences, environmental monitoring and advanced technologies for our defence sector. अब जैसा कि हमारे देश में नब्बे प्रतिशत घरों में होता है, जैसे घर के पिताजी बोलते हैं कि मेरा बेटा Engineering करेगा, वैसे ही डॉक्टर भाभा के साथ हुआ था। लेकिन डॉक्टर भाभा ने उसका विरोध किया था क्योंकि उनका पैशन फिजिक्स में था। लेकिन उनके पिताजी ने एक शर्त रखी कि अगर वो मैकेनिकल साइंसेस की एग्ज़ाम में टॉप करते हैं तो ही वे उनको कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में फ़िज़िक्स लेने देंगे। और जैसे कि डॉक्टर भाभा का पैशन था फिज़िक्स, तो उन्होंने उस एग्ज़ाम में टॉप किया और फिर फिज़िक्स को परस्यू किया।
वर्ल्ड वॉर टू के दौरान डॉक्टर भाभा छुट्टी मनाने के लिए इंडिया में वापस आए थे कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से, लेकिन वर्ल्ड वॉर टू अचानक शुरू हो जाता है और उनको इंडिया में ही रुकना पड़ जाता है। लेकिन वो वर्ल्ड वॉर टू के बाद डिसाइड करते हैं कि उनको वापस कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी नहीं जाना है और वो सी वी रमन के साथ असिस्ट करके यहीं काम करना शुरू कर देते हैं। जी हाँ, वही डॉक्टर सी वी रमन जिसके नाम पे the scattering effect यानी कि the Raman effect बोला जाता है। वो कैम्ब्रिज वापस ना जाने का निर्णय कर लेते हैं और वहीं Indian Institute of Space Science Bangalore में डॉक्टर सी वी रमन के साथ असिस्ट करके काम करना शुरू कर देते हैं। शुरुआत से ही डॉक्टर भाभा न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के शांतिपूर्ण इस्तेमाल करने के पक्ष में ही थे और न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के शांतिपूर्ण इस्तेमाल के लिए यू एन के जिनेवा कॉन्फ्रेंस का भी लीड किया था। उन्होंने न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी में थोरियम के इस्तेमाल करने पर भी ध्यान दिया था। इसी को इंडिया के थ्री स्टेज न्यूक्लियर प्रोग्राम के नाम से भी जाना जाता है। आप बोर्स एटॉमिक मॉडल के नील्स बोर के बारे में तो जानते ही होंगे, जिनको नोबेल प्राइज़ मिला था। डॉक्टर भाभा उन्हीं के अंडर पढ़े थे। और ये है हमारे डॉक्टर होमी भाभा का फोटो डॉक्टर अल्बर्ट आइंस्टाइन के साथ। जी हाँ, वो उनके साथ भी पढ़े थे।